Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में पार्टी वेयर लॉन्ग गाउन की कटिंग करना बताएंगे। मैंने चार मीटर का ब्रोकेट फैब्रिक लिया है, इसको ओपन कर लेंगे। इसमें से पहले टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है, ये ओपन साइड है, दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसको फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। फैब्रिक को चारों तरफ से सेट कर लेंगे। टॉप पार्ट की लेंथ फिफ्टीन इंच पर मार्किंग करेंगे, दूसरी साइड भी फिफ्टीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। आर्मोल सेवन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दो इंच आगे की तरफ बढ़ाएंगे। कॉर्नर पर वन इंच पर मार्किंग करेंगे और क्रोच कर्व बना देंगे। फ्रंट आर्मोल के लिए अंदर की तरफ हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। ये बैक वाला आर्मोल है और ये फ्रंट वाला आर्मोल है। अब यहीं से फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। नाइन इंच पर फिटिंग की मार्किंग करेंगे। अब कमर की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जितनी भी आपकी फिटिंग है उसको फोर से डिवाइड करना है तो सेवन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। वन पॉइंट फाइव इंच पर मार्जिन की मार्किंग करेंगे और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब शोल्डर के ओपन साइड हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे, हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। टॉप पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब इसकी कटिंग करेंगे। पहले बैक वाले आर्मोल से कटिंग करेंगे, बाद में फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे और उसके आर्मोल से कटिंग कर देंगे। अब मार्जिन वाली मार्किंग से कटिंग करेंगे।
एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब शोल्डर की कटिंग करेंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। बॉटम साइड भी सेंटर में कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से गाउन के टॉप पार्ट के दोनों पार्ट के एक साथ कटिंग कर ली है। अब इसमें से फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे। इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। चारों तरफ से सेट करेंगे और इसके आर्मोल से कटिंग कर देंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, एज इट इज़ इसकी कटिंग करेंगे। टॉप पार्ट के दोनों पार्ट की कटिंग कर ली है। अब स्लीव्स की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और ये फोल्डेड साइड है। स्लीव्स की लेंथ फिफ्टीन इंच ले लेंगे। एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए, तो सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दूसरी साइड भी सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। स्लीव्स की विड्थ टेन इंच ले ली है। शोल्डर की ओपन साइड से थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे और दूसरी साइड क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब आर्मोल की शेप दे देंगे। इस तरीके से पहले हाफ इंच अंदर की तरफ मार्किंग करेंगे और उसके बाद इस तरीके से बाहर की तरफ मार्किंग कर लेंगे। एस शेप में इसकी मार्किंग कर लेंगे। स्लीव्स बॉटम साइड से 5.5 इंच पर मार्किंग करेंगे और 1.5 इंच मार्जिन की मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। 1.5 इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर ली है। स्लीव्स की मार्किंग कर ली है। अब एज इट इज़ इसकी कटिंग करेंगे। मार्जिन वाली मार्किंग से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब स्लीव्स की आर्मोल साइड से कटिंग करेंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो दोनों स्लीव्स की एक साथ कटिंग कर ली है। अब गाउन के बॉटम पार्ट की कटिंग कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया। ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसमें से किसी भी एक कॉर्नर को उठाएंगे और ट्रायंगल की शेप में फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से।
फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और इस साइड फोल्डेड साइड है। इस कॉर्नर के ऊपर गाउन का टॉप पार्ट रखेंगे। मैंने ये टॉप पार्ट ले लिया है। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट को सेट करेंगे और इसके दोनों साइड मार्किंग कर लेंगे। अब टॉप पार्ट को हटा लेंगे। दोनों साइड मार्किंग कर ली है। मैंने ये टेप ले ली है। राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और बॉटम पार्ट की लेंथ पर मार्किंग करेंगे। 42 इंच पर मार्किंग करेंगे। आपकी जितनी भी बॉटम पार्ट की लेंथ है आप उसके अकॉर्डिंग मार्किंग कर लें। 42 इंच पर मार्किंग करेंगे। टेप को खिसकाते जाएंगे और राउंड शेप में मार्किंग करते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं गाउन के बॉटम पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब इस एज it is इसकी कटिंग करेंगे दोनों साइड से। बॉटम पार्ट के टॉप से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब बॉटम साइड से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से गाउन के बॉटम पार्ट के दोनों पार्ट के एक साथ कटिंग कर ली है। अब इनर की कटिंग करेंगे। मैंने तीन मीटर का इनर फैब्रिक लिया है और इसको टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब किसी भी एक कॉर्नर को उठाएंगे और ट्रायंगल की शेप में फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। अब इसके ऊपर गाउन का बॉटम पार्ट रखेंगे और इसको सेट कर लेंगे। इसको इनर फैब्रिक के ऊपर सेट करेंगे। अब मेन फैब्रिक के साइड से मार्किंग करेंगे।
इनर की लेंथ फोर्टी इंच पर मार्किंग करेंगे। इनर की लेंथ फोर्टी इंच पर मार्किंग कर ली है। अब इसकी कटिंग करेंगे। पहले टॉप साइड से कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब बॉटम साइड से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल दिया है। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से इनर के बॉटम पार्ट के दोनों पार्ट की एक साथ कटिंग कर ली है। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये फोल्डेड साइड है और इसके ऊपर गाउन का टॉप पार्ट रखेंगे। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। चारों तरफ से सेट करेंगे और इसके साइड से मार्किंग करेंगे। मेन पार्ट के बिल्कुल साइड से मार्किंग कर लेंगे। मेन पार्ट को हटा लेंगे और एज इट इज़ इसकी कटिंग करेंगे। पहले बॉटम साइड से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसके आर्मोल से कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। बॉटम साइड भी कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से इनर के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की एक साथ कटिंग कर ली है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से गाउन की कटिंग कंप्लीट हो गई है। इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के गाउन की कटिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नेक्स्ट वीडियो में इसकी stitching करना बताएंगे। Thank you so much.